की बड़ी खबर गुवालियर से जहां 15 अस्पतालों के लाइसेंस रद्ध कर दिये गए हैं रिजिस्ट्रेशन ना करने की वज़ा से लाइसेंस रद्ध हुए हैं 31 मार्च तक रिजिस्ट्रेशन करने की आखरी तारीख थी मनेश शर्मा ने लाइसेंस निरस्थ किये हैं अस्पतालों को ततकाल बंद करने के निर्देश भी दे दिये गए हैं मेर सयोगी ग्वालियर से कंड मिश्रा हमारे साथ लाइफ जुड़ गए हैं मिश्रा आखिर क्या वज़ाएं जिसके चलते अस्पतालों के लाइसेंस रद कर दिये गए देखी बिल्कुल यदि हम समय सीमा की बात करते हैं तो हर वर्ष यानि 31 मार्च की तारीख तक जो है जितने भी निजी अस्पताल संचालित होते हैं उनको इनका नवीनी करण यानि एक दुबारा से इसका पंजियन के लिए अप्लाई करना होता है और नवीनी करण फॉर्म को फर्केश जो सम्मंदित जानकारियां और जो नियामावली है उसको फुल्पिल करना होता है लेकिन अभी तक ये तस्वीर देखने में आई कि लगभग ये पंदरा अस्पताल ऐसे थे इनोंने अपने जो पंजी करना है अस्पताल का पंजियन उसको नवीनी करत नहीं कराया था जबकि जब CMHO ने सहर में निरिक्षन किया तो ये अस्पताल संचारित होते हुए पाए गए और यही कारण है कि ततकाल प्रभाव से CMHO ग्वालियर ने इन अस्पतालों के जो पंजियन हैं उनको निरस्ट करने की कारवाई संचारित की है चुकि साफ तोर पर ये नियम देखा अभी तक ये गया है कि कई अस्पताल शहर में ऐसे हैं जो बिना किसी पंजियन के संचारित होते रहते हैं और जो आम सीरियर तोर पर कहा जाए आम गट्ती के जीवन के साथ खिलवार भी करते हैं और मौटी रकम भी उनसे बसूलते है और यही कारण है कि M.H.O. के दुराण जब इन 15 अस्पतालों की तस्वीर सामने लिकरकर आई उनके दौरा अपने अस्पतालों का पंजियन नवी निक्रत नहीं कराए गया और अस्पतालने संचारित भी कर रहे थे। और यही करण है कि CMH को द्वारा तत्काल प्रवाव से किसी तरह की प्रतिक्रिया सामने हैं, किसी तरह का रियाक्शन सामने हैं, जिससे कि वो बता पाएं कि आखिर उने रेजिस्टरेशन क्यों नहीं कराया था, कहां चुक हो गई, कहां लापरवाही हो गई? देखी अभी तक इस प्रकाही कोई तस्वीर सामने तो नहीं आई हैं, लेकिन गौलिय के CMH को डॉक्टर मनीश शर्मा के दौरा इन सभी को पत्रचार के जरिये जवाब करने के लिए जरूर समय सीमा दी कही थी, दो दिन का वक्त दिया गया था, उसमें इनको अपना जवाब प्रस्तुस करना था और जो जवाब अस्पतालों की और से आए हैं, वो पूरी तरह से संतुष्टी वाले नहीं थे, और यही कारण है कि जो गौलिय के CMH हो है, उनके द्वारा इस कारवाई को अंजाम दिया गया है, लेकिन सबसे मुक्त बात ही है, कि अभी भी शहर के अं उन पर ताले लगाने की शुरूबात कर चुकी है, जी बहुत बहुत शुक्रिया करण हमें तमाम जानकारी देने के लिए